अस्सलाम वालेकुम, आप सबका हमारे चैनल Asif Mathematics पे तहे दिल से स्वागत है। ठीक है, चलिए आज हम लोग देखते हैं NCERT class nine chapter eight exercise eight point one का आखिरी नंबर सवाल यानी बारह नंबर सवाल। इससे पहले हम लोगों ने एक से लेकर ग्यारह तक पूरे बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ और डिटेल्स के साथ कंप्लीट किया हुआ है सवालों को। तो अगर आपने अब तक वो सब वीडियोज़ नहीं देखा ना तो हमारे प्ले लिस्ट में जाके क्या कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं class 9th के प्ले लिस्ट में। और इसके बाद हम लोग इंशाल्लाह क्लास एट class 9th का ही एक्सरसाइज 8.2 का बेसिक पढ़ेंगे, फिर उसके सवालों की तरफ जाएंगे। चलिए बारह नंबर सवाल क्या कर रहा है, ये आखिरी सवाल है। ए बी सी डी एक समलंब है, ए बी सी डी एक क्या है, एक समलंब है जिसमें ए बी समांतर डी सी दिया है, A B parallel to D C दिया है। ए बी और डी सी ये क्या है, समांतर है, ठीक है, सही है। ए डी बराबर बी सी है, ए डी और बी सी ये दोनों बराबर दे रखा है, ठीक है। दर्शाइए कि एंगल ए बराबर एंगल बी, एंगल ए और एंगल बी इन दोनों को बराबर दिखाना है। दो नंबर में क्या दिखाना है, एंगल सी बराबर एंगल डी, एंगल सी को बराबर दिखाना है किसके, एंगल डी के बराबर दिखाना है, ठीक है, इन सबको बराबर दिखाना है। फिर क्या दिखाना है, त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज बी ए डी, त्रिभुज ए बी सी यानी इसको ज्वाइन करना पड़ेगा तब तो त्रिभुज ए बी सी बनेगा। B A D, B A D यानी इसको ज्वाइन करना पड़ेगा तब तो बी ए डी बनेगा त्रिभुज। और फिर लास्ट में दिखाना विकर्ण ए सी विकर्ण बी डी के बराबर है, ये विकर्ण ए सी और विकर्ण बी डी ये दोनों भी बराबर है। इन दोनों को बाद में देखते हैं, पहले एक नंबर और दो नंबर को देखते हैं। अच्छा देखो जी, इतना सारा प्रूफ करना है इसमें। समलंब चतुर्भुज है, समलंब चतुर्भुज में हमें कहाँ ज़्यादा इंफॉर्मेशन पता है, हमें सिर्फ ये पता है कि ये दोनों बराबर है, ये दोनों समांतर है और ये दोनों बराबर है। तो समलंब चतुर्भुज का हिंट्स लेके हम लोग ये कैसे प्रूफ करेंगे कि ये दोनों बराबर, ये दोनों भी बराबर, फिर जो त्रिभुज बन रहा है त्रिभुज ए बी सी या त्रिभुज बी ए डी ये सर्वांगसम, पॉसिबल नहीं है। सिर्फ समलंब चतुर्भुज को लेके चल चलकर इतना सारा प्रूफ करना पॉसिबल है नहीं, ठीक है। हिंट्स में दे दिया है क्या, देखो जी समलंब चतुर्भुज में और हमें क्या पता रहता है कि ये दोनों समांतर है ना, ये दोनों समांतर है तो ये तिर्यक रेखा काम कर रही है, तो इन दोनों का जोड़ 180 होगा, ये हमें पता है। ये दोनों समांतर है, ये तिर्यक रेखा काम कर रही है, इन दोनों का जोड़ 180 होगा, ये हमें पता है। इसके अलावा हमें क्या पता है, तो सिर्फ समलंब चतुर्भुज को लेके चलना और इतना सारा प्रूफ करना मतलब पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो बुक में भी हिंट्स दे दिया है कि इसको समांतर चतुर्भुज बनाना है, इस समलंब चतुर्भुज को क्या करना है, समांतर चतुर्भुज पहले बनाना है। तो देखिए आप कह रहे होंगे बुक में कुछ और फिगर है, यहाँ कुछ और फिगर है, तो बुक में जो कंस्ट्रक्शन किया है ना रचना, वही मैं अब यहाँ कर रहा हूँ, ठीक है। ए बी को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ, ए बी को क्या कर रहा हूँ, थोड़ा आगे बढ़ा रहा हूँ, और सी से होकर सी से होकर ए डी के समांतर एक रेखा खींच रहा हूँ, ठीक है। सी से होकर सी से होकर सी से होकर इस ए डी के समांतर एक रेखा खींचा जो कहाँ पे कट कर रहा है भाई, इस ए बी का जो बढ़ी हुई भुजा है, ये वाला बढ़ा हुआ जो भुजा है, इसको कहाँ पे कट कर रहा है, ई पर। कहाँ पे कट कर रहा है, ई पर। अब बुक में जो संकेत दिया है उसको हिंट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हिंट्स। यही चीज वो दिया है कि आपको ऐसे इस समलंब चतुर्भुज को ऐसे समांतर चतुर्भुज बनाना है। तो जाहिर सी बात है ये अब समांतर चतुर्भुज बन गया है, ये और ये समांतर है। अच्छा देखो बाबू, ये रेखा और ये रेखा समांतर है, ठीक है। मैं आपको समझा रहा हूँ कि ये रेखा और ये रेखा क्या है, पैरेलल है। तो अगर मैं इस रेखा को आगे बढ़ा दूं तो क्या अभी भी ये दोनों समांतर होंगे कि नहीं? जाहिर सी बात होगी। थोड़ा कॉमन सेंस लगाइए। ए बी सी डी के समांतर ये दे रखा है, ए बी को ही तो हम लोग आगे बढ़ाए हैं, तो इसका मतलब ए ई और सी डी ये दोनों भी क्या हुई, समांतर हुई। और ए डी और सी ये तो हम लोग अभी रचना की है, ए डी के समांतर से ही खींचे, तो ये भी क्या हो गई, ये दोनों भी समांतर हो गई। अतः ये चतुर्भुज कौन सा हो गया, समांतर चतुर्भुज हो गया। तो मेरा मेन मकसद था इस समलंब को क्या बनाना, समांतर चतुर्भुज बनाना, ठीक है, जो कि बुक में हिंट्स में दे ही दिया था। तो हम लोग इस फिगर में एक्स्ट्रा काम किया है। तो जब भी हम लोग फिगर में एक्स्ट्रा काम करते हैं ना, उसको रचना में लिखते हैं, कंस्ट्रक्शन में, क्योंकि आपने फिगर में एक्स्ट्रा काम क्या किया है, ठीक है। चलो जी इसका सॉल्यूशन देखो। तो सॉल्यूशन देखने से पहले क्या दिया है पहले उसको लिख लो। आपको दिया है, ठीक है, आपको दिया है क्या कि ए बी सी डी एक समलंब है, ए बी सी डी एक क्या है, समलंब है, टेरापेजियम है, ठीक है। जहां जहां और क्या दिया हमें, ए बी समांतर डी सी, ए बी समांतर डी सी, ठीक है, ए बी और डी सी ये समांतर दिया था, तथा तथा ए डी बराबर बी सी, ए डी और बी सी क्या दिया था, बराबर दिया था, ए डी बराबर बी सी, ए डी और बी सी ये बराबर दे दिया था। हम लोगों ने फिगर में एक्स्ट्रा काम क्या किया है उसको हम लोग कहाँ लिखेंगे, रचना में। एक्स्ट्रा काम हम लोगों ने ये किया है, ए बी को आगे बढ़ाए, ए बी को क्या किए, आगे बढ़ाए, और सी से होके, पॉइंट सी से होके ए डी के समांतर एक रेखा खींचे, ए डी के समांतर एक रेखा खींचे, कहाँ से होके, सी से होके, जो कहाँ पे कट कर रहा है, ई पे कट कर रहा है, ठीक है। तो इसको लिख रहा हूं मैं, ए बी को आगे बढ़ाए, ए बी को आगे बढ़ाए, आगे प्रोड्यूस किए, ठीक है, ए बी को आगे बढ़ाए तथा तथा सी से होकर, मतलब बिंदु सी से होकर, सी से होकर, सी से होकर एडी के समांतर, सी से होकर यानी यहां से एडी के समांतर क्या खींचे, रेखा खींचे, एडी के समांतर एक रेखा खींचे जो कहां से होकर जा रहा है, सी से होकर जा रहा है, तथा सी से होकर, सी से होकर एडी के समांतर, एडी के समांतर, एडी के पैरेलल एक रेखा खींचे, एक रेखा खींचे जो जो भुजा ए बी की बढ़ी हुई भाग को कहां पे कट कर रहा है, ई पे। जो जो भुजा ए बी के ए बी के बढ़ी हुई भाग पर, बढ़ी हुई बढ़ाई हुई भाग पर, भुजा ए बी के बढ़ाई हुई भाग पर, बढ़ाई हुई भाग पर ई पे कट कर रहा है, बढ़ाई हुई भाग के, बढ़ाई हुई भाग के ई पर कट कर रहा है, ई पर प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है, ई पर प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है। या जो बुक में हिंट्स दिया था ना आप उसको भी लिख सकते थे, ठीक है। चलो मैंने क्या लिखा है <clears throat> कि ए बी को आगे बढ़ाया तथा सी से होकर ए डी के समांतर एक रेखा खींचा, जो भुजा ए बी का बढ़ी हुई भाग है ना, ये जो भुजा ए बी की बढ़ी हुई भाग, ये वाली भाग है, इसको इसको ये वाली रेखा कहाँ पे कट कर रही है, ई पे कट कर रही है, ठीक है। जो भुजा ए बी के बढ़ाए हुए भाग के ई पर ई पर प्रतिच्छेद कर रही है ये वाली रेखा, ठीक है, ठीक है। सी से होकर जो एडी खींचे है ना, सी से होकर जो एडी के समांतर खींचे है ना, वो इसको कहाँ पे कट कर रही है, ई पे कट कर रही है। चलो जब इसका हम लोग सीधे देखते हैं, ये तो रचना हम लोग जो किए थे उसको अपने लैंग्वेज में मैंने लिखवाया है, बुक वाला आप लिख सकते हैं सेम टू सेम। इसका सीधे देखो जी प्रूफ, ठीक है। आ, पहला नंबर, पहला नंबर हम क्या प्रूफ करना है कि एंगल ए बराबर है एंगल बी के, ठीक है। आ, सवाल लिखो एक नंबर, सिद्ध करना है इसमें। फर्स्ट नंबर में आपको सिद्ध करना है, वी हैव टू प्रूव, क्या प्रूफ करना है कि एंगल ए बराबर है एंगल बी के, एंगल ए बराबर है किसके, एंगल बी के। एंगल ए और एंगल बी को बराबर दिखाना है, ठीक है। आ, देखो जी, बार बार हम लोग C E B C B E इतना सब लेंगे, एंगल का नाम बहुत टाइम लगेगा। इसको मान लो एंगल एक, इसको मान लो एंगल दो, इसको मान लो एंगल तीन, इसको मान लो एंगल चार, ठीक है। एंगल ए और एंगल बी बराबर देखें। अच्छा एंगल बी इस ट्रापेजियम की बात हो रही है, इस समलंब की बात हो रही है, ठीक है। एंगल बी में ये भी शामिल है, लेकिन हमें क्या प्रूफ करना था भाई, इस समलंब में प्रूफ करना था ना, इस समलंब में हमें प्रूफ करना था कि एंगल ए और एंगल बी बराबर है, ठीक है। हमको इस वाले पार्ट से मतलब नहीं है, बी के इस वाले पार्ट से हमको मतलब नहीं है, यानी कुल मिला के हमें एंगल चार और एंगल तीन को बराबर दिखाना है, ठीक है। एंगल ए बराबर एंगल बी दिखाना है ना, इसका मतलब क्या है कि एंगल चार बराबर एंगल तीन दिखाना है मुझे। इट इंप्लाइज एंगल चार बराबर एंगल तीन सिद्ध करना है। चलो जी इसका सीधे देखो प्रोसेस मैं आपको समझा रहा हूँ कैसे क्या करने वाला हूँ मैं। इन दोनों को मुझे बराबर दिखाना है। ये दोनों पहले से बराबर है, ये और ये पहले से क्या है, बराबर है।
हम लोगों ने इसको समांतर चतुर्भुज बना दिया है, उसको लिखेंगे कैसे बनाया है। ये दोनों बराबर पहले से और ये बराबर हो जाएंगे किसकी वजह से, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं। तो ये इसके बराबर और यही वाला इसके बराबर, तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएगा। किसी त्रिभुज में किसी त्रिभुज में किसी त्रिभुज में बराबर भुजा के सामने वाले कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अगर ये दोनों बराबर है ना तो इसके सामने वाले कोण भी क्या होंगे, आपस में बराबर। इसके सामने वाला ये और इसके सामने वाला ये, ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो ये दोनों साइड बराबर, तो इसके सामने वाला ये और इसके सामने वाला ये, ये दोनों आपस में एंगल क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। फिर इसी का हम लोग हिंट्स लेके, इसी का हम लोग हिंट्स लेके कुछ आगे ऐसा करने वाले हैं कि ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ठीक है। अभी फिर समझाऊंगा तो टाइम लग जाएगा ना। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सिद्ध की तरफ, ठीक है। देखो चतुर्भुज ए ई सी डी में हम लोग चल रहे हैं, चतुर्भुज ए ई सी डी में, चतुर्भुज ए ई सी डी में मुझे इसे समांतर चतुर्भुज दिखाना अभी आपको। देखिए इस समलंब में दे रखा था क्या कि ए बी और डी सी क्या है, पैरेलल है। ए बी और डी सी क्या है, पैरेलल है, ठीक है। A B parallel D C, A B parallel D C, ठीक है। ये कहां से दिया था, आप बताइए जरा, आप बताइए। ए बी डी सी के समांतर है और ए बी की ही तो बढ़ी हुई भाग है ये ए ई, तो इसका मतलब ये वाला भी इसके समांतर होगा। बेसिक में जो मैंने आपको शुरू में समझाया था, तो हम लोग ए बी समांतर डी सी बोले या ए ई समांतर डी सी बोले, दोनों बात सेम है, दोनों बात क्या है, सेम है। तो it implies it implies A E समांतर डी सी बोलिए, दोनों ये दोनों बात क्या है, सेम है, ठीक है। इसको हम लोग मान लेते हैं समीकरण वन। और अभी हम लोगों ने रचना किया है ए डी के समांतर सी, ए डी के समांतर ये ई सी हम लोगों ने क्या किया है, रचना किया है। तो ए डी समांतर किसके है, ई सी के। ए डी समांतर किसके है भाई, ई सी के। ये कहाँ से, तो ये रचना से। ये कहाँ से भाई, रचना हम लोगों ने किया अपने से। तो इसको मान लो आप समीकरण दो। तो समीकरण एक और दो से क्या पता चल रहा है भाई, किसी चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं क्या है, ये वाला और ये वाला समांतर और ये वाला ये वाला समांतर, ये चतुर्भुज कौन सा हो गया, समांतर चतुर्भुज हो गया। तो समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो से क्या पता चल रहा है कि चतुर्भुज ए, चतुर्भुज ए ई सी डी, चतुर्भुज ए ई सी डी एक क्या है, समांतर चतुर्भुज है। एक क्या है भाई, समांतर चतुर्भुज है। और हमें पता है समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। इसका मतलब ए डी और ए डी और ये जो ई सी है ये क्या होंगे, बराबर होंगे। तो इट इम्प्लाइज ए डी बराबर ए डी बराबर ए सी, ए डी बराबर ए सी। क्यों, तो समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा, आप पूरा लिख सकते हैं, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक है। सम्मुख भुजाएं लिख लीजिए। इस वजह से ये दोनों क्या हो गए, बराबर हो गए, ये दोनों क्या हो गए, बराबर हो गए, ठीक है।
आ, इसको मान लो आप समीकरण तीन, इसको क्या मान लो समीकरण तीन। देखिए आप समीकरण मान लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। समीकरण मानने से क्या होता है, रिलेशन दिखाने में आसान हो जाता है कि हाँ इस समीकरण का रिलेशन इससे है, फिर ऐसे कंफ्यूज हो जाता है आदमी, समीकरण नहीं रहता है तो। तो अभी मैंने दिखाया कि ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है, लेकिन इस सवाल में पहले से दे रखा है ये और ये बराबर है। अभी मैंने आपको क्या दिखाया कि ये और ये बराबर है, और सवाल में पहले से दे दिया है कि ये दोनों बराबर है, इसका मतलब ये दोनों भी आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए। इसको लिख लो पहले, ए डी बराबर बी सी, ये तो सवाल में कहाँ से दिया है, तथा तथा ए डी बराबर ए डी बराबर बी सी, ए डी बराबर बी सी, देख लीजिए ए डी बराबर बी सी ये तो दिया है ना, ए डी बराबर बी सी कहाँ, ए डी बराबर बी सी, ए डी बराबर सी ये कहाँ से, ये दिया है, ये क्या क्या है सवाल में दिया है। इसको मान लो आप समीकरण चार, समीकरण तीन और समीकरण चार को तुलना करो। नीचे वाला पार्ट वीडियो में आ रहा है कि नहीं, नीचे वाला पार्ट हाँ आ रहा है। इन दोनों को तुलना करो जरा, ए डी ई सी के बराबर और ए डी भी बी सी के बराबर, एल एच एस बराबर है तो आर एच एस भी क्या होगा, बराबर होगा। इसका मतलब बी सी और ई सी ये दोनों आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए। ई सी चाहे बी सी बोलिए, चाहे बी सी चाहे ई सी बोलिए, बात क्या है, सेम है, ठीक है। तो इट इम्प्लाइज इट इम्प्लाइज समीकरण तीन और चार से, समीकरण तीन और चार से, समीकरण तीन और चार से हम लोग क्या बोल सकते हैं कि बीसी और ईसी आपस में क्या है, बराबर है। बीसी बराबर ईसी, बीसी बराबर ईसी, यानी ये दोनों आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए। अब जरा देखो भाई, किसी त्रिभुज की, इस वाले त्रिभुज में देखिए गौर से, त्रिभुज बी ई सी में किसी त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर हैं तो उसके सम्मुख कोण भी क्या होंगे, बराबर होंगे। किसी त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने वाले कोण भी बराबर होते हैं, ठीक है। तो इसके सामने वाला ये और इसके सामने वाला ये, ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। तो बीसी के सामने वाला एंगल एक और ईसी के सामने वाला एंगल दो, ये आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। जैसे हमको पता चला कि बीसी और ईसी बराबर हैं तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं एंगल एक बराबर एंगल दो। हाँ, रीजन जरूर देना पड़ेगा, बराबर भुजाओं के सामने वाले कोण बराबर होते हैं, ठीक है। बराबर भुजाओं के, बराबर भुजाओं के सामने वाले कोण, सम्मुख कोण, सामने वाले कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। रीजन तो आपको हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा, ज्योमेट्री में रीजन देना पड़ता है हर बात का। तो अभी हमें पता चला कि एंगल एक किसके बराबर है, एंगल दो के, ठीक है। आ, इस पूरे बात को आप मान लीजिए क्या, समीकरण पाँच, इसको क्या मान लो आप, समीकरण पाँच मान लो। अब देखिए आप बताओ भाई, एक लाइन पे कितने डिग्री कोण बनता है? 180 डिग्री का। एक लाइन पे 180 डिग्री कोण बनता है। तो एंगल दो और एंगल तीन मिलके कितना देगा आपको? एंगल दो और एंगल तीन मिलके कितना देगा? इन दोनों का जोड़ 180 होगा। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? रैखिक युग्म। एक लाइन पे 180 डिग्री कोण बनता है, हमको पता है। एक किरण खींचेंगे ना तो अब ये दो का कोण, दो कोण में डिवाइड हो गया, ये वाला और ये वाला। तो इन दोनों के जोड़ा को हम बोलते हैं रैखिक युग्म। क्या बोलते हैं? लीनियर पेयर। और इन दोनों का जोड़ कितना होगा? 180 होगा। जाहिर सी बात है पूरा 180 है तो इन दोनों का जोड़ भी 180 होगा। तो एंगल दो प्लस एंगल तीन बराबर, अब अब एंगल दो प्लस एंगल तीन बराबर 180 डिग्री। क्यों? तो रीजन लिखिए भाई, रैखिक युग्म, रैखिक युग्म, लीनियर पेयर। इसको भी आप समीकरण मान लो। ये क्या है? समीकरण छः है। ये क्या है? समीकरण छः है। अब बताइए, ये चतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज है। ये चतुर्भुज कौन सा है? एक समांतर चतुर्भुज है। ये रेखा और ये रेखा क्या हुई? समांतर रेखा हुई, ठीक है। तो ये वाला रेखा जो है, ये वाला जो रेखा है ए, ये किसका काम करेगी? तिर्यक रेखा का काम करेगी। और इन दोनों को हम लोग समांतर कोण बोलेंगे। जब दो समांतर रेखाओं को कोई तिर्यक रेखा करती है तो समांतर कोणों का जोड़ 180 डिग्री होता है। तो एंगल चार प्लस एंगल एक बराबर कितना डिग्री? 180 डिग्री। अब अब एंगल चार प्लस एंगल एक बराबर कितना डिग्री? 180 डिग्री। रीजन लिखना पड़ेगा क्या? क्योंकि क्योंकि ए ई सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। मैं पूरा डिटेल्स में लिख रहा हूँ, आपको सिखाना है मुझे इसलिए। क्योंकि ए ई सी डी एक समांतर चतुर्भुज है तथा तथा ए डी और ई सी क्या है? पैरेलल है, तथा ए डी पैरेलल है किसके? ई सी के। इसलिए इसलिए सह अंतःकोण, सह अंतःकोणों का जोड़ कितना डिग्री होता है? को इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है? 180 डिग्री, ठीक है। आ, इसको मान लो आप समीकरण पाँच छः, इसको मान लो समीकरण सात मान लो भाई, समीकरण सात मान लो। समीकरण छः और सात को देखो तो, समीकरण छः और सात को देखो, इधर भी 180 इधर भी 180, आर एच एस में 180 है दोनों तरफ, तो एल एच एस भी क्या रहा होगा? एल एच एस भी बराबर रहा होगा, एल एच एस भी क्या रहा होगा? बराबर रहा होगा। तो समीकरण छः और सात से, समीकरण छः और समीकरण सात से, समीकरण सात से हमें क्या पता चल रहा है कि भाई आर एच एस बराबर है तो एल एच एस भी क्या रहा होगा? बराबर रहा होगा। यानी एंगल दो प्लस एंगल तीन अब बराबर एंगल चार प्लस एंगल एक। एल एच एस को भी बराबर दिखा दिया मैंने।
अभी हम लोगों ने प्रूफ किया है कि एंगल एक और एंगल दो बराबर क्या है, बराबर है। एंगल एक और एंगल दो बराबर है, बराबर के उधर बराबर के इधर सेम चीज रहता है तो कट जाता है। क्योंकि एंगल दो और एंगल एक बराबर है तो इसलिए वजह से ये क्या हो गया, कट गया। क्यों कटा भाई, क्योंकि एंगल एक बराबर है किसके, एंगल दो के। कहाँ से ये बात, कहाँ से, तो समीकरण पाँच से, समीकरण पाँच से, ठीक है। इसीलिए तो समीकरण इतना सारा दिया मैंने, जिसकी जहाँ जरूरत पड़ी वहाँ घुसेड़ दीजिए कि हाँ ये इस समीकरण से मैंने ये बात लिया हुआ है। समीकरण नहीं रहता ना तो थोड़ा दिक्कत होता है कहाँ से कौन उठाए। एग्जामिनर को है ना एकदम पहुँचा दीजिए, आप कहाँ से क्या उठाएं उसको पहुँचा दीजिए कि हाँ मैंने यहाँ से ये बात लिया है, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या बचा, एंगल तीन बराबर एंगल चार, एंगल तीन बराबर एंगल चार, और यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। एंगल तीन बराबर एंगल चार, यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। अरे ये दोनों सेम है ना, एंगल चार बराबर एंगल तीन भरो, चाहे एंगल तीन बराबर एंगल चार भरो, यही आपको क्या करना था, प्रूफ करना था। तो आप लिख सकते हैं यही बात, एंगल तीन किसको बोल रहे हैं हम लोग, एंगल बी को बोल रहे हैं, एंगल चार हम लोग किसको बोल रहे हैं, एंगल ए को बोल रहे हैं। यही क्या करना था, प्रूफ करना था। तो हेंस प्रूव्ड। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आई हो। समझ में आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि कैसा समझ में आया, ठीक है। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं <clears throat> एक नंबर तो हो गया, अब दो नंबर सवाल की तरफ, इसे नोट डाउन करें। चलिए अब हम दो नंबर देखते हैं। दो नंबर क्या कर रहा है कि एंगल सी बराबर एंगल डी दिखाना है, ठीक है। एंगल सी को एंगल डी के बराबर दिखाना है, तो इसका नंबरिंग कर देते हैं, एक दो तीन चार है ना, तो इसको मान लो पाँच, इसको मान लो एंगल छः, ठीक है। तो कुल मिला के आपको एंगल सी बराबर एंगल डी दिखाना है, यानी एंगल पाँच बराबर आपको क्या दिखाना है, एंगल छः दिखाना है। चलिए इसका सिद्ध देखिए, हम लोगों ने प्रश्न वन में क्या सिद्ध किया है कि एंगल तीन और एंगल चार क्या है, बराबर है, ठीक है। इसी का हेल्प लेंगे हम लोग यहाँ पे। देखो जी, क्योंकि ये दोनों समांतर रेखा है, तो ये समांतर रेखा है ना, तो ये वाली रेखा तिर्यक रेखा काम करेगी, तो ये दोनों सौ अंतः कोण कराएंगे और इन दोनों का जोड़ कितना डिग्री, 180 डिग्री। उसी तरह ये और ये समांतर रेखा है, तो ये वाली रेखा किसका काम करेगी, तिर्यक रेखा काम करेगी। ये दोनों सौ अंतः कोण कराएंगे और इन दोनों का जोड़, इन दोनों का जोड़ कितना डिग्री, 180 डिग्री। फिर वहां से कुछ रिलेशन हम लेके इन दोनों का मदद लेंगे और इन दोनों को बराबर दिखा देंगे। चलिए देखते हैं कैसे। एंगल पाँच प्लस एंगल तीन, ये कितना डिग्री, 180 डिग्री। एंगल पाँच प्लस एंगल तीन बराबर कितना डिग्री, 180 डिग्री। रीजन आप सिर्फ लिख सकते हैं सह अंतःकोण, सह अंतःकोण, और डिटेल्स में लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं आप, क्योंकि ए ई पैरेलल डी सी है, इसलिए इसलिए ये दोनों सह अंतःकोण हुए एंगल पाँच और एंगल तीन, और इसी वजह से ये क्या है, 180 डिग्री है। आ, इसको मान लीजिए आप समीकरण, पहले नंबर सवाल में हम लोग समीकरण कितना मानते हैं, सात गो शायद, इसको मान लीजिए समीकरण आठ मान लो। उसी तरह एंगल छः प्लस एंगल चार भी कितना डिग्री होगा, 180 डिग्री। अरे ये सौ अंतःकोण हुए, और सौ अंतःकोण का जोड़ कितना डिग्री, 180 डिग्री। अब अब एंगल छः प्लस एंगल चार बराबर कितना degree, 180 degree. Reason same reason, सह अंतःकोण। इसको मान लीजिए समीकरण नौ मान लो भाई।
देखो तो इन दोनों समीकरण में आर एच एस बराबर है 180 180, तो एल एच एस भी क्या होगा, बराबर होगा। समीकरण आठ और नौ से, समीकरण आठ और नौ से, समीकरण नहीं भी मानते ना तभी भी काम चल जाता, हम लोग डायरेक्ट लिख सकते थे ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, तो ये दोनों भी आपस में क्या हो गए, बराबर हुए। डायरेक्ट भी हम लोग क्या कर सकते हैं, लिख सकते थे, लेकिन तुलना कर दे रहे हैं समीकरण आठ और समीकरण नौ को। तो आर एच एस बराबर है तो एल एच एस भी बराबर होगा, जाहिर सी बात है। तो एंगल पाँच प्लस एंगल तीन अब बराबर एंगल छः प्लस एंगल चार, ये दोनों आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए। प्रश्न वन में हमने सिद्ध किया था कि एंगल तीन और एंगल चार ये आपस में क्या है, बराबर है। तो बराबर के उधर और बराबर के इधर सेम चीज रहता तो कट जाता है। तो एंगल तीन और एंगल चार क्या हुए, कट गए। क्यों कट गए भाई, क्योंकि एंगल तीन बराबर एंगल चार, ये कहाँ से, प्रश्न वन से। आप ऐसे भी कर सकते थे, अगला स्टेप में इस एंगल तीन को एंगल चार लिख देते, इस एंगल चार को वैसे ही रहने देते, तभी भी काट सकते थे। मैंने डायरेक्ट कर दिया, एक स्टेप बच गया। तो यहाँ से हमें क्या मिला, एंगल पाँच बराबर एंगल छः। यही हमें क्या करना था, बोलो भाई, प्रूफ करना था। हैंस प्रूव्ड, हैंस प्रूव्ड, ठीक है, यही प्रूफ करना था ना, तो प्रूफ हो गया। <clears throat> चलो अब हम लोग देखते हैं आगे की तरफ। आ, कौन नंबर सवाल, अब तीन नंबर सवाल, ठीक है। तीन नंबर सवाल में सिद्ध करना है हमें, तीन नंबर सवाल में क्या सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ए डी के, बी ए डी के, ठीक है। त्रिभुज एबीसी, आ, देखो अब यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा भाई। इस फिगर में अगर मैं बताऊंगा तो फिर आप कंफ्यूज कर जाइएगा, तो इसके लिए मैं एक अलग से फिगर बना रहा हूँ, ठीक है। देखो जी, चीज़ वही है सब, आप उसी में बनाइएगा, ठीक है। आप कहाँ बनाइएगा, उसी में बनाइएगा। इसको थोड़ा मैं अच्छा से बना दूँ, ये हो गया ऐसे, ये ऐसे हो गया, ये ऐसे हो गया, ठीक है। ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। हाँ, त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी यानी इसको ज्वाइन करो भाई, चलो, और त्रिभुज B A D, B A D तो इसको ज्वाइन करो भाई, तब तो ये त्रिभुज बी ए डी बनेगा और ये त्रिभुज ए बी सी बनेगा। इन दोनों त्रिभुजों को मुझे क्या दिखाना है, सर्वांगसम दिखाना है, ठीक है। तो देखो कैसे दिखाया जा सकता है। अच्छा, जिन दो त्रिभुजों को सर्वांगसम दिखाना होता है उन दो त्रिभुजों में हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं। तो इसका सिद्ध देखिए भाई, इसका प्रूफ देखिए, सिद्ध त्रिभुज ए बी सी और, और त्रिभुज बी ए डी में, त्रिभुज बी ए डी में, दोनों में चलिए, इन दोनों त्रिभुज में त्रिभुज ए बी सी इस वाले त्रिभुज में और त्रिभुज बी ए डी इसमें, ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है। ये तो क्वेश्चन में दे रखा है, ए डी बराबर बी सी, ए डी बराबर बी सी, ए डी बराबर बी सी, ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है। अच्छा, पहले मुझे किस में चलना है, त्रिभुज ए बी सी में चलना है, त्रिभुज ए बी सी में चलना है। तो आप बी सी बराबर ए डी लिखिए, आप क्या लिखिए, बी सी बराबर ए डी लिखिए, बी सी बराबर ए डी। ये कहाँ से, ये क्वेश्चन में ऑलरेडी दे रखा है, दिया है, ठीक है। एगो साइड बराबर हमने प्रूफ किया है क्वेश्चन वन में कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है। एंगल तीन और एंगल चार आपस में क्या है, बराबर है। तो इस वाले त्रिभुज का, त्रिभुज ए बी सी का यानी ये वाला एंगल, ठीक है, और त्रिभुज बी ए डी का ये वाला एंगल, ठीक है, ये आपस में क्या है, बराबर है। तो एगो एंगल बराबर, ठीक है, या इसको लिख लो आप, एंगल बी बराबर एंगल ए, एंगल बी बराबर एंगल ए, ठीक है। इस त्रिभुज का एंगल बी और इस त्रिभुज का एंगल ए, ये आपस में बराबर है। कहाँ से भाई, प्रश्न वन में सिद्ध किया, प्रश्न वन में क्या किया हम लोग, सिद्ध किए, प्रूफ किए ना भाई, हाँ, तो प्रश्न वन में सिद्ध किए, एगो साइड, एगो साइड और एगो एंगल बराबर। ये वाला साइड, ये वाला साइड दोनों में कॉमन है। त्रिभुज ए बी सी में भी ए बी आ रहा है और त्रिभुज बी ए डी में भी ए बी आ रहा है। ए बी बराबर ए बी, ए बी बराबर ए बी, उभयनिष्ठ भुजा यानी कॉमन साइड, कॉमन साइड। आप बताइए साइड एंगल साइड से, अतः अतः साइड एंगल साइड सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से, नियम नियम में लिख दिया क्या, नियम से ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम हो गए। त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो गया त्रिभुज बी ए डी के, हेंस प्रूव्ड। यही क्या करना था आपको, प्रूफ करना था। चलिए चार नंबर क्या कर रहा है, तो ये देख लो, बड़ा हल्का सा है, अभी मैं बता देता हूँ। विकर्ण ए सी विकर्ण बी डी के बराबर दिखाना है, ए सी और बी डी इन दोनों को क्या दिखाना है, बराबर दिखाना है, ठीक है। हमने अभी ना प्रूफ किया कि ये दोनों त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है, तो सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो त्रिभुज ए बी सी में ए सी और त्रिभुज बी ए डी में ये बी डी, ये आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे सी पी सी टी से, ठीक है। चलो लिख लो, आ, क्या सिद्ध करना है आपको, सिद्ध करना है, इसमें क्या सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है ए सी बराबर बी डी, ठीक है। किधर गया, ए सी बराबर बी डी, आप लिख लीजिएगा क्या, विकर्ण ए सी बराबर बी डी, ए सी बराबर बी डी मुझे सिद्ध करना है, ठीक है। आप लिखिएगा विकर्ण ए सी बराबर बी डी। चलो इसका सिद्ध देखो जी, इसका सिद्ध क्या हो ही गया सिद्ध।
ए सी बराबर बी डी लिख लो डायरेक्ट, और लिख दो सी पी सी टी से, सी पी सी टी से, क्योंकि हमने अभी प्रूफ किया ना भाई, त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ए डी के, और दो त्रिभुज सर्वांगसम तो उसके संगत भाग क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो त्रिभुज ए बी सी में ए सी और त्रिभुज बी ए डी में बी डी, ये आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। देखो जी ए सी और बी डी ये आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे सी पी सी टी से। लिख लीजिएगा प्रश्न तीन में, प्रश्न तीन में सिद्ध किए, सिद्ध किए कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है, त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ए डी के, इसीलिए ना हम लोग सी पी सी टी लगाए भाई, इसी वजह से। नीचे वाला पार्ट वीडियो में आया है कि नहीं एक बार देख लूँ जरा सा, आ, आ गया है, आ गया, थैंक्स। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मैंने जो लास्ट सवाल है बारह नंबर उसको पूरे डिटेल्स के साथ समझाया है। देखो जी मेरा मेन मकसद रहता है कि आपको समझा दूँ इस तरह कि आप किसी को पढ़ा सकें, आप किसी दूसरे को, अपने से छोटे को पढ़ा सकें, ठीक है। तो मेरा मकसद यही रहता है। आज हम लोग यहीं तक रखते हैं। अगर समझ में आया हो वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब भी करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हो सके तो अपने दोस्तों में, अपने सर्किल में शेयर करें जो class 9th में है, Class 10 में बच्चे हैं। चलिए आज यहीं तक मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।